हलो दोस्तों वचक मिश्टी में आप सभी का स्वागत है हमारे देश में अंद विश्वास की कमी नहीं है इसके नाम पर जानवरों की बली चड़ा दी जाती है दरवाजे पर निमू उमिर्च लटकाया जाते है सवाल कई हैं जिसके जवाब ढूडने का प्रयास कम ही लोग करते हैं और जो नहीं करते हैं वो किसी भी विश्वास को अंद भक्त बनकर मानते चले जाते हैं और कोई भी यह हिम्मत नहीं करता कि यह मान्यताएं पर अंपरायें तोड़ दी जाए या उसके खिलाब कोई कदम उठाय जाए बजपन से लिएकर अब तक ना जाने कितनी चीजे हैं जिसे हम आप तक फालो करते हैं जैसे नदी में सिक्के फेकना आपने नई फेके होंगे तो देखा तो ज़रूर होगा लोगों को नदी में सिक्के फेकते हुए घर या दुकान के दरवाजे पर निम्बू मिल्ची लटकाना आपने ऐसे चीज़े अपनी जिन्दगी में देखी जरूर होगी आपको आपके जनने वालों ने इसके बारे में बताया भी होगा लेकिन आपने इसको दूसरे नजरिये से समझने की कोशिस नहीं की बस जो बताया गया वही सच नहीं होता है मगर आपने इस अंदविश्वाज के पीछे चीपे लोजिक को नहीं जाना होगा तो इसलिए हम लेकर आए हैं ऐसे ही अंदविश्वाज की एक लिस्ट जिसके पीछे की लोजिक को जनना आपके लिए जरूरी है जिससे की आगे कोई भ्रमित ना हो तो चलिए शुरू करते हैं समसान गाट से आकर नहाने की प्रता अंद विश्वाज इसके पीछे ये है कि जो विक्ति भगवान को प्यार हो गया उसकी आत्मा को सांती मिले इसके पीछे का लॉजिक ये है कि तो रसल पहले के समय में हेपिटाइटिस और चिकन पॉक्स जैसी बीमारियों के लिए वैक्सिनेशन नहीं था इसलिए अंतिम फंसकार करके घर वापस आने पर ना आये जाता था जिससे की सौग की किटाडू हमारे सरीर को नुफसान न पहुचा है तलाब में सिक्के फेकना इसको लेकर कड़ी तरह के अंदेविस्वास है लेकिन कुछ लोग योगी करते हैं कि इससे भागे मजबूत हता है लेकिन इसकी पीछे को लॉजिक यह है कि पहले के जवाने में सिक्के तामबे की हुए करते थे और हम सभी जानते हैं कि तामबा पानी के अंदर के ब्रेक्टिरिया खत्म करने की छमता रखता है साथ ही साथ तामबा सिहत को फायदा पहुचाने वाले धातु है इसलिए तामबे के सिक्के नदी में फेके जाते हैं लेकिन अंदेविस्वास के चलते लोग आज भी सिक्के पानी में फेकते हैं कहीं जाने से पहले धाई खाना इसके पीछे का अंदेविस्वास यह है कि इससे भागे साथ देता है दरसल पहले के लोग कई मिलों तक पैदल चला करते थे और गर्मी के मौसर में धाई खाने से पेट ठंडा रहता है इसके साथ ही दही के साथ अगर चीनी मिला के खाई जाए तो ग्लुकोज की काम करता है इसलिए लोग घर से निकलने से पहले दही और चीनी का इस्तेमाल करते थे जिससे कि उन्हें रास्ते में कोई समस्या ना हो मंगलवार और गुरुवार को बाल न धोना है इसके पिछे का अंदविश्वास यह है कि इसे बुरा वक्त सुरू हो जाता है लेकिन इसके उलट पुराने समय में मंगलवार और गुरुवार को बाल न धोना पानी बचाने का एक तरीका माना जाता था क्योंकि उस समय पानी काफी दूर दराज के छेतरों से लाना पड़ता था इसके अलावा उस समय महिलाए लंबे बाल रखती थी जिससे ज़्यादा पानी लगता था दरवाजे पर निमू मिर्च लटकाना अंद विश्वास इसके पीछे ये है कि इससे किसी की बूरी नजर नहीं लगेगी दरसल इसके उलट निमू मिर्च में मौजूद साइट्री के सीट घर के अंदर कीड़े मकरणों को आने से रुकते हैं इससे घर में रहने वाली फैमिली को हेल्थ संबंदी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है मंदिर में घंटी बजाना इसके पीछे का अंदर विश्वास यह है कि घंटी बजाने से भगवान खोस होते हैं जबकि इसका लोजिक है कि घंटी को बजाने के बाद जो वाइब्रेशन होता है वो हमारे बॉडी पर असर डालता है इससे हमें ध्यान लगाने में मदद मिलती है और positive energy बढ़ती है मंदिर के घंटी बजाने से वाता उरड़े में मौजूद की ठाणू नस्ट हो जाते हैं और दोस्तों आज के लिए बस इतना है थैंक यू